नमस्ते जी, स्वागत है आपका थेयर सेविल्स में इस वीडियो के माधियम से मैं कुछ बातें आप से शेयर करने जा रहा हूँ कुछ एक्सपीरियंसे शेयर करने जा रहा हूँ पास्ट फीव येर्स की मेरे चार प्रिलिम्स को क्लियर करने की थोड़ी सी सीख जो है और फिशली जो लास्ट फीलिम्स जो क्लियर किया था उसमें जो मेरे एक एक सो तीन प्लस कोशन सही हुए थे जब जो आपusciroot में बात करते हैं यूपीपीसिस में, तो कोशनी की ही बात करते हैं जो कोशनी सही हुए थे वो ऐसा क्या changes किये पहली बात तो last 4 films में की score बढ़ गया ठीक है उससे पहले border पे रहता था और कुछ mental level पे बाते मैं share करना चाहता हूँ जो मेरी personal learning से है तो I hope यह आपको help करेगा पहली बात और जो अब बचे हुए दिनों में आपको mentally थोड़ा सा reorient करने में help करेगा तो चलिए start करते हैं तो पहली बात क्या है ना जैसे इमरान खान कहते हैं कि अपने को घबराना नहीं है तो do not panic panic क्या होता है कि सब चीजें खराब करने लगता है तो मैं चोटा सा anecdote देता हूं या फिर कह लीजे कि यह रियल चीज है कि हम लोग का discussion group है तेज सेविल्स का जिसमें हम लोग अपने problem को सामने आप लोग रखते हो और मैं किसी तरह कोशिश करता हूं कि अपने experiences से उनका answer दे पाऊं और आपस में भी आप लोग बाते करते हो तो उसमें धेर सारे लोग पिछले पिछले च्छे मैनों से अलग अलग चीजों पर अपनी doubts रखते थे कि मेरा problems या फला फला का problems क्यों नहीं clear हुआ और धेर सारे लोग या अगर मैं आपको यहां पर बता रहा हूं तो हो सकता है कि मैं आपसे बहुत जादा ना जानता हूं है ना लेकिन फिर भी कुछ गरबणिया हो रही थी तो उसमें सबसे जादा जो चीजे हो रही थी ना issue आ रहा क्या हो से जादा पॉल आज उपना चीजे हो सकता है कि कोई कोई ऐसे होंगे जो 22 शाल के होंगे और कोई कोई ऐसे होंगे जो 34-35 साल गयोंगे, एक्जाम दे रहे होंगे, multiple failures देखा होगा, तो वहां से होता है ना कि अपने abisimal low से उठने के लिए एक तिनका भी काफी होता है, तो क्या पता ये साल आपके greatness की कहानी लिखने वाला हो, तो self-doubt मत कीजे, यहां तक आप आए ह लेकिन जब एक साल पढ़के आप exam देने तकात कहानी आती है ना, तो वो दूसरों के force करने से नहीं आते हो इतने दूर तकात, वो आपकी खुद की चूज की हुई जरनी है, तो आपके खुद की चूज की हुई जरनी पे ना, आप self-doubt कैसे कर सकते हो यार, और आपको पत पास समय बहुत कम था, और साथ ही साथ, इंटर्व्यू के बास select ना होने का एक कैलो की अंदर बहुत emotions थे, अलग-अलग तरीके, कि सब को नाम देना possible नहीं है, लेकिन मेरे पास डरने का time नहीं था, मेरे पास ये बस एक महीने थे, hardly एक महीने थे, job के साथ करना था, पास डरने का समय नहीं था, आपके पास डरने का समय नहीं होना चाहिए, आप बैठके यही नहीं सोच सकते, आप effort नहीं कर सकते ही सोचना कि यार, नहीं हुआ तो क्या करेंगे, क्या करोगे, अगले साल बैठे रहोगे, imagine कर लो, सबसे खतरना चीज जानते हो, क्या कोती है imagine करना, कि फिर से उसी जगा पे होना अगले एक साल तक, ठीक है, तो या तो ये कर लो, या तो ये side कर दो, अगले 18-19 दिन, अब रगड डालो, रगड डालो, ठीक है, अब आती है next point पे, कि रगड ना क्या है, है ना क्या चीज बात कर रहो हूँ मैं, तो next time है ना, कि less time is equal to high frequency, ठीक, अब जो मैं बात बोला हूँ ना, कि मेरे पास समय कम था, ठीक, तो मैं उन्ही चीजों को पढ़ता था, जिनसे मुझे पता है कि question paper आने वाला है, ठीक, तो इसके लिए पहली चीज आपको ये पता होनी चाहिए, कि PYQs क्या थे, कौन-कौन से थे, कौन-कौन से एरियास थे, तो अभी तो analyze नहीं कर से, तो मान लो analyze नहीं किया, मान लो आज के दिन मिला के 19 दिन है तुम्हाँ पास, तुम्हाँ पास अभी भी चार दिन है, कि सारी जितने भी तुम मेरे वीडियोज देख सकते हो, या तो कोई भी बंदा XYZ YouTube चैनल है, जिसने PYQs को, UPP पीसे की PYQs को discussion कर रखाओ अच्छे से, और वो जाके देखो, analyze करो, और अपने जितना भी material था ना, उसमें से clutter को side कर लो, उसमें से noise को side कर दो, जिन से question बन रहा है, उनको prioritize करो, ठीके, उसमें अपनी frequency high करो, अब क्या होगा, कोई भी नया material, मैं कभी किसी को नहीं बोलता कि या last time पे नया material मत छूना, ठीके, क्योंकि अगर कोई अच्छा material दिलता है आपको, है न, और आप last के 15-20 दिन में हो, तो आप क्या करते हो, कि उससे न, आपको skim करना, fast skim करना, बहुत possible आप के लिए, अगर आपस mood में हो, आपको पता है कि क्या चीज नहीं आती है, क्य slow नहीं पढ़ते हो आप, ठीक, तो उससे next चीज आती है आपकी, कि आप न, आपकी efficiency बहुत हाई होती है, जैसे आपको अगर आपने वो अनुदीब दुरिशटी सर का वीडियो अगर देखा हो, तो उन्होंने एक छोटा सा anecdote दिया था, कि दो group of students को same task दिया गया, लेकिन ए भी X, Y, Z काम हो, आपके पास जब urgency होती है न, किसी काम को करने की, तो आपकी efficiency है बहुत हाई हो जाती है, अगर बहुत की बात करें, तो चीज़े मैं relative की बात कर रहा हूं, दो लोग को compare करने की बात नहीं कर रहा है, कि एक्स की, एक्स की, मतलब बगर comparison में Y की efficiency हाई रहेग पहली बार पढ़ रहो, पढ़ो यार, कोई दिक्कत नहीं है, मैं किसी को वो नहीं judge करता हूँ, और यार, भाईया, अब तक क्यों तुम्हें पढ़ा ही नहीं, नहीं पढ़ा, कोई ऐसे देरे सारे लोग हैं, भाईया, लास्ट टाइम पर बहुत जॉब आले होंगे, हैना तो मैं उनमें से नहीं हूँ, जब अपना व्यू नहीं थोपना चाहिए किसी को उपर, कि अरे ये तो अभी तक प्रिपेर ही नहीं था, nothing, तुमको एक्जाम से पहले प्रिपेर होना है, एक्जाम के दिन से पहले अपने आपको ये बोल देना है कि कल जा रहा हूँ, mindset क्या होता है ना, कि अब से जब तुम रहते हो, तो रोज अपने आपको, ये मतलब इतने neutral space में ले आना होता है, कि हो रहा है, नहीं हो रहा है, इसका discussion ही नहीं ये दिमाग में तुमारे, बस मैं जो मेरे सामने हैं, उसको किसी तिरफ पढ़ के कतम करना है, one day at a time, ठीक है, आपकी material पढ़ना ठीक है, decide हो गया, next है multiple revision strategy, ठीक है, एक बात याद रखना, कि we are dealing with something जिसको, ऑना, analytical part पे उतना आपको grill नहीं करता है ये exam, ठीक है, बहुत clear हूँ मैं इस चीज़ को बोलने में, खुद निकाला हुआ है, UPSC चार बार पिलिम्स निकाला हुआ है, ये भी exam पिलिम्स निकाला हुआ, मुझे पता में क्या बूल रहा हूँ, ठीक, UPSC में क्या होता है, you go for again and again, आप रुक के पढ़ते हो, है न, कि quality भी पढ़ते हो ना, तो वो Parliament वाला chapter पढ़ते हो, कि अरे यार कौन सी चीज, इंडिया का innovation है, या फिर आप Central State Innovation पढ़ते हो, तो अरे या फिर other, जो emergencies होती है, President Law होता है, माफ कीजएगा, President Rule जो होता है, तो उसमें जब आता है, तो उसमें क्या clauses है, कितने देर तक रह सकता है, क्या changes आते हैं, लेकिन वही चीज यूपी PCS में change रहती है, factual चीज चलती है, तो skin करो, जल्दी जल्दी पढ़ो, है न, चीजों से Family IT बढ़ाओ, कोशिश ये मत करो कि एक ही बार पढ़ोगे, दो ही बार पढ़ोगे, हो जाएगा, तुमारा, नहीं होता है, आपका Simple Fund होना चाहिए, Multiple iterations जाना है, Multiple iterations, जितनी बार हो सके, किसी चीज को, आपको Allow करती है, तो आप उतनी बार उसको पल्टो, पैच पल्टो, और देखो कोई term के अगल बगल कोई key term दिख रहा है, है ना, तो उसके अगल बगल और क्या चीज़े तुम्हें दिख रही है, कि question में आया, click किया, तुरंट tick मारे आगे बढ़े, ठीक है, पेपर लंबा होता है, 1500 question होते है, analytical होता तो वैसे भी तुम नहीं कर पाते हैं, है ना अगर तुम इस strategy से नहीं जा रहे हो, कि तुम्हें कोई चीज़ चमकते ही, कि तुम tick नहीं कर रहे हो, at least तुम option पढ़ते हो, मैं यह नहीं बोला हूँ, बिना option बढ़े है, आप में tick कर दिया, लेकिन आपको यह होना चाहिए, कि कोई चीज़ चमकी, तुरंत याद आना च देखेते, आप वो words खोशते हो, okay, done, next पे आगे बढ़ो, ठीक है, तो आपको revision strategy, multiple revision strategy होनी चाहिए, ना कि एक दो, ठीक है, तो अगर कोई चीज़ नहीं है, तो उसको इस तरह से पढ़ो कि last के हफते में उसको दो-तीन बार revise कर लोगे, ठीक है, लेकिन जो पुरानी पर अगर तुम ताबलेट यूज़ कर रहो, तो तुम्हें multiple iteration जाने के लिए 4 अलगलग pens होने चाहिए, या फिर तुम्हारे पास print out है, तो तुम्हारे पास अलगलग pen होने चाहिए, यह होने चाहिए, यह नहीं होने चाहिए, डेट लिखो उसके first page पे, कि आज मैने पहली पर पढ़ा, दूसरी बार अगले दिन ये पढ़ूँगा, तीसरी दिन अगले बार ये पढ़ूँगा, तो यह चीज़ आपको कदम clear होने चाहिए, ठीक, next आता है, कि अगर multiple iteration कर रहे हो, तो किस चीज़ की कर रहा हो, कैसे strategy करना है, क्या prioritize करना है, कौन से state, मतलब subjects की, ठी ठीक है, तो मतलब question वहाँ से जब आते हैं, 30-35 question आ रहे हैं, और मैंने बोल रख है, आपकी कर रहे हो, 32 question आते हैं, तो 28-30 सही होने चाहिए, यह 35 आ रहे है, तो 30-32 सही करने हैं आपको, क्योंकि फिर क्या होता है, आपको clear करने की chances हैं, अब मैंने बात क्या कर रहा हूँ, 95 95 क्यों गए रहा था मैं, चलो उसको last में बात करेंगे, अभी यहाँ पर flow हमाना खराव हो जाएगा नहीं तो, ठीक है, तो पहली बात हो current affair, अब आती है, दूसरी बात मैंने quality के बाद बोल लखी दिया आपसे, कि quality में भीया, 18 question अगर 20 question आ रहे हैं, तो target अपने का होना चा high profile areas पढ़के जाओ, वहाँ पे आप उसको produce कर लोगे या, रटा मारो यहाँ से, अब तो रोज रटा मारो बैटके, अब मैं तो कहता हूँ कि अगर 30 page का PDF मैंने provide कर रखा था, अगर नहीं लेना चलो चुड़ो अपने जो तुम्हारा note बना रखे हो, 10 page, 15 page का PDF बना लखे ह होगा ना, उसको कितनी बार प्रिवाइज कर सकतो हो, तो कितनी बार भी पढ़ चुके हो, अब से, लेकिन ये last week में या last के 12 से हपते में, 20 दिनों में, 19 दिनों में, आपको इसको 3 से 4 बार और ले जाना है, तो ये मत सोचना कि कितनी बार पहले कर चुके हो, अब से ये decide कर कितनी बार करना है, सेम मुझे लगता है कि environment में low hanging fruit है, सेम pattern है, कि कौन सा location factor, कौन सी चीज कहां पर है, मतलब national park हो गया, tiger reserve हो गया, wildlife century हो गया, कुछ-कुछ key terms हो गया है, वो key terms को किसे ने float किया हुआ है, किसने ये concept दिया हुआ है, ये सब data fact की बात हो गई, culture के factor हो गया, economics क effect हो गया, मैंने अभी budget वीडियो पोस्ट किया था, या फिर अपने आप किसी भी sources sources से पढ़ रहे हो, आपको वो कर लो वहाँ से, ठीक है, ये चीज बिलकुल नहीं अपने ignorance zone में नहीं डालना है, इस वाले fact को, गयो कि बहुत लोग आवाइट करते हो, क्यों कि लगता है न अपने मम्मी, अपने बापा, अपने भाई, बहन से कहानी दिखा, जोड़ लो किया रहे है, उसी कहानी में वो इतने number है, या फिर वो factual data ये ये है, इस में ranking में ये ये है, तो किसी के साथ कोई कहानी जोड़ लो उसको, ठीक है, तो इस समय जो कहानी बनाओगे न, वो retain रह है आपका jaanade, पर समय और हमी, आपका सोचल रिलिजस मून्मेंट पे रहेगा, ट्राइबल अपराइजिंग पे रहेगा, पीज एंड अपराइजिंग पे रहेगा, किताबों के बार में रहेगा, इस पारे हमें अपना जोगराफी, जोरफी तुमने बहुत पूरे साल सब्सक्राइब पढ़ना पढ़ता है वो आता है आपका इंशेंट प्लस मेडाइबल ठीक है मैं आज तक मेडाइबल पढ़ा नहीं इंशेंट पिछले कुछ सालों से पढ़ना लगा हूँ शखास का यूपी पीस के लिए तो इंशेंट के लिए वही बात है कि पीवाई क्यूज कर लो उनकी आप्शन को देख लो ठीक है उससे कोशन बनता है ठीक है अदरवाई अपने पढ़ा रखा है तो ठीक है नहीं तो कितने कोशन यहां से बनेंगे बारा कोशन बारा कोशन हटा के भी ना अगर 133 कोशन अर्टम करते हो तुम ना तब भी तुम्हारा सेलेक्शन हो जाएगा ठीक तो चीजों को बहुत क्लियर रखना है ठीक नेक्स्ट है ठीक है work on yourself अब आती है यहां से इस टारगे 95 कोशन इसको ना यहां लिंक करते हैं अपने उपर काम करने की बारी यह होती है ना कि थोड़ा सा एक और कहान नहीं बताता हूं मैं अपने ही ग्रुप में जोड़ सारे experiences share किये जा रहे थे कि यह हो सकता है यह हो सकता है तो उन्होंने एक चीज बोली उनका last day था है ना उनका last day interview था तो उन्होंने एक चीज बोली कि की सर ऐसा है कि लोग बोल रहे हैं कि बड़े absurd question पूछे आ सकते हैं क्योंकि तुम्हारा last day है और वो भी afternoon session में है तुमार question बड़े अजीव हो जाएंगे क्योंकि तब तक na question exhaust हो चुके होंगे अच्छे अच्छे तो मैंने का ठीक है तुम absurdity के लिए त्यार हो जाओ ठीक है मलब कहने का मेरा मतलब यह है ना कि absurdity के लिए जब तुम तयार रहोगे ना तुमको यह पता है ना कि तुम preparation कर रहे हो interview क तुम factually तो सचेगा तुमने मेनत कर रखी है ना तो जब वो इस तरह के absurd बाते करेंगे तो इस पर stress करने के वजाए उसको बहुत ही sportingly लेना होता है और वैसे ही बहुत ही jobial nature के थुरू अब उस answer को देना होता है तो यही चीज है कि अगर आपको पता है कि कोई question paper है जिसमे absolute question आ सकते हैं तो अभी उस चीज को उस zone में जाना start करो कि यार देखो जो पढ़ा है ना वहाँ से मैं question गलत नहीं करूँगा ठीक at the same time अगर कुछ question ऐसे है जिनमें चीजें फस सकती है तो मैं panic नहीं करूँगा वहाँ पर जाके ठीक है अपने आपको पेलाना start करो अपने अपने brain को ना manifestation zone में जाना होता एक manifestation zone में जाओ और अपने आपको प्रिलाना start करो कि देख भाई panic तो बिल्कुल नहीं करूँगा मैं मेरी preparation level पे ही लोगों ने selection पाया हुआ है लोगों ने prelims clear किया हुआ है अगर मेरा किसी चीज के लिए रुक रा था किसी चीज के वाई से जरू करा था तो वो गलतियां बिल्कुल नहीं करूँगा मैं अगर कोई option पढ़ने में गलतियां हो रही हो तो वह इस बार नहीं करूँगा तो जितनी भी गलतियां है ना अपने आप पे अभी से काम करना start करो last time पर नहीं जाना है ठीक और यही बात आती है तो working on yourself itself mean कि आ चार से पांच question कहलो या फिर चार कहलो या फिर पांच questions कहलो यह इनका कुछ ठीकाना नहीं है इतनी साल के रिफॉर्म के बाद भी इनसे चार से पांच question ऐसे रहे जाते हैं जिनका answer इनको कुछ ठीकाना नहीं है या फिर कुछ delete कर देते हैं ठीक तो unless and until न अभी से ही 95 plus का target लेकर नहीं चल रहे हो अपने दिमाग में ठीक अपने दिमाग में यह नहीं मलब कर रहे है यह होता हो और आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आपको mains flying colors से आपको clear करना है तो pre आपको बहुत अच्छे से clear होना चाहिए otherwise जो जितने दिन तक आपका prelims का result नहीं आता है ना जब तक result नहीं आता है ना उतने दिन तक आप बीच में अधर में लड़के रहती है आपकी preparation तो अगर आपने mains की preparation कर रखी इतने दिनों से बहुत अच्छा आप समझते हो आपकी writing power बहुत अच्छी है आपको graphs बहुत अच्छे से होता है आप understanding बहुत अच्छी है और आपको लगता है जिस दिन आप mains लिखे हो गो उस दिन तो निकाली लोग भी बहु बहुत जरूरी है कि prelims को बहुत अच्छे से clear करना जरूरी है क्योंकि आपका 45 दिन चला जाएगा अगर मालोग कम से कम एक महिने में भी result आता है तो एक महिना 30 दिन में बहुत कुछ हो सकता है तो इसलिए आपको अपने उपर काम करना है अगले कुछ दन बहुत ही positive mindset रख तो अगर आपको ये साल के last में एक officer के रूप में अपने आपको देख रहे हो तो अगले कुछ दिन बरबाद मत करना अपने आप से negative बाते मत करना negative लोगों से किनारे हो जाओ अलग कर लो अपने आपको उस zone में चले जाओ जहां पर तुम्हारे पास समय ना हो stupidity के बारे म सोचनेगा ठीक तो इसी के साथ मैं वीडियो एंड करता हूँ बहुत जारा बड़ा हो जाएगा तो आपका समय बहुत important है हो जागे तो 1.5x में देखना इस वीडियो को तो काफी helpful रहेगा I hope इस वीडियो में मैं वो बता पाया हूँ जो एक अच्छे aspirant के mindset के बारे में ब कर दोस औरे में बहुत एक एका स्वार्ण का इस वीडियो में बहुत उस है तोस्साव ज्में बहुत कि जगते हैं थे खवबेगा भीडियो में बहुत जारा टूस अच्छे बहुते हैं अपका साथ